Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. असम की यात्रा पर गए राहुल गांधी ने एक जनसभा में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जो कुछ कहा, उससे एक बार फिर उनकी राजनीतिक नासमझी उजागर हुई। उन्होंने कहा कि यदि असम में कांग्रेस की सरकार बनी तो राज्य में नागरिकता संशोधन कानून लागू नहीं होने देंगे। यह संभव नहीं, क्योंकि नागरिकता प्रदान करने का अधिकार राज्यों के पास है ही नहीं। यह केंद्रीय सत्ता के अधिकार वाला विषय है। राहुल गांधी के बयान ने उन भाजपा विरोधी और खासकर कांग्रेस के शासन वाली राज्य सरकारों की याद दिला दी, जिन्होंने कुछ समय पहले नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रस्ताव पारित कर सस्ती राजनीति का परिचय दिया था। यह सही है कि असम में कुछ लोग इस कानून का विरोध कर रहे हैं, लेकिन कम से कम राहुल गांधी को तो इससे परिचित होना चाहिए कि इस राज्य में बांग्लादेश से आए लाखों लोग रह रहे हैं। क्या राहुल गांधी यह चाहते हैं कि ये लाखों लोग अनिश्चितता के भंवर में पड़े रहें? आखिर इनके भविष्य का निर्धारण क्यों नहीं किया जाना चाहिए? इस सवाल के संदर्भ में यह स्मरण करना आवश्यक है कि जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान से आए हजारों लोग कांग्रेस की उदासीनता और अनदेखी के कारण ही दशकों तक बुनियादी नागरिक अधिकारों से वंचित रहे। यदि अनुच्छेद 370 और 35 ए नहीं हटाया जाता तो शायद ये लोग अभी भी उपेक्षा का शिकार बने रहते। राहुल गांधी ने यह तो स्वीकार किया कि असम में अवैध आव्रजन एक मसला है, लेकिन वह यह नहीं बता सके कि इस मसले को कैसे सुलझाया जा सकता है।
इससे यही पता चलता है कि कांग्रेस किस तरह समस्याओं को टालने और लटकाने का काम करती है। यह एक तथ्य है कि यदि असम अवैध आव्रजन की समस्या से दो चार है तो कांग्रेस के कारण ही। असम में राहुल गांधी ने हम दो हमारे दो वाला जुमला भी उछाला और उद्योगपतियों को खलनायक की तरह पेश करने के क्रम में यह भी कहा कि राज्य के प्राकृतिक संसाधनों और सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों को देश के दो बड़े व्यवसायियों को बेचा जा रहा है। इस तरह की अनर्गल बातों से यही लगता है कि राहुल ने उद्योगपतियों को बदनाम करने के साथ ही यह भी ठान लिया है कि वह उद्यमशीलता को नष्ट करके रहेंगे। उद्योग जगत के प्रति उनका घोर नकारात्मक रवैया देश को उसी दयनीय दशा में ले जाने वाला है, जहाँ से उसे नरसिंह राव और मनमोहन सिंह ने निकाला था। यदि राहुल गांधी इस प्रतिगामी विचार से ग्रस्त हैं कि सब कुछ सरकार को ही करना चाहिए तो फिर बेहतर होगा कि वह कांग्रेस के शासन वाले राज्यों में उद्योग धंधे चलाकर दिखा दें। चेंज। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वर्ष 2021-22 के प्रस्तावित बजट को ऐतिहासिक बताते हुए इसे अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने वाला बताया है। उनका यह भरोसा कि इस बजट में सुधारों के लिए जिस तरह के ठोस कदम उठाए गए हैं, उनसे आने वाले दिनों में निश्चित रूप से हालात सुधरेंगे, उम्मीदें बंधाता है। प्रस्तावित बजट का प्रमुख लक्ष्य ढांचागत सुधारों और पूंजी निर्माण के साथ देश को आत्मनिर्भर के रास्ते पर ले जाना भी है। जाहिर है, बजट में ऐसे उपायों पर जोर ज़्यादा है जो दूरगामी और स्थायी परिणाम देने वाले हों। इस बार बजट बहुत ही अभूतपूर्व परिस्थितियों में तैयार हुआ है। कोरोना महामारी के संकट में पिछले दस महीनों में देश की अर्थव्यवस्था को जो भारी नुकसान हुआ है, वह किसी से छिपा नहीं है। सरकार भी अर्थशास्त्रियों की इस राय से असहमत नहीं है कि अर्थव्यवस्था को पटरी पर लौटने में अभी लंबा वक्त लगेगा, जो तीन चार साल तक का हो सकता है। हालाँकि कुछ क्षेत्रों को छोड़ दें तो हालात अब धीरे धीरे पटरी पर आते दिख रहे हैं। सकल घरेलू उत्पाद में सुधार और राजस्व संग्रह में बढ़ोतरी से इसका संकेत भी मिलता है, लेकिन फिर भी सरकार के लिए चुनौतियाँ कम नहीं हैं। बजट पर संसद के दोनों सदनों में बहस का पहला चरण पूरा हो चुका है। बजट को लेकर विपक्ष की भी अपनी चिंताएँ हैं। प्रस्तावित बजट को अमीरों का बजट बताया जा रहा है। ऐसे में जनता के मन में भी बजट को लेकर सवाल तो पैदा होंगे ही। बजट जैसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण और जन सरोकार वाले मुद्दे पर जब तक उचित और तार्किक रूप से खुलकर चर्चा नहीं होती है, तब तक उसमें ठोस संशोधनों का रास्ता भी नहीं निकलता है। बजट का सरोकार संपूर्ण देश से है, इसलिए इस पर जितनी अच्छी और सार्थक चर्चा होगी, उतना ही इसे बेहतर रूप दिया जा सकेगा। हालाँकि सरकारें दावा तो करती हैं कि वे बजट में बेहद गरीब से लेकर अमीरों तक का समान रूप से ख्याल रख कर चलती हैं और ऐसा करना जिम्मेदार व लोक कल्याणकारी सरकारों का दायित्व भी बनता है। लेकिन विपक्ष के साथ अगर अर्थशास्त्री और आमजन भी सवाल उठाने लगें तो सरकार के लिए ऐसी चिंताओं का समाधान भी जरूरी हो जाता है। इसलिए सरकार और विपक्ष की यह जिम्मेदारी बनती है कि बजट के मुद्दे को दलगत राजनीति से ऊपर उठकर देखें और आम जनता के हितों को सर्वोपरि रखते हुए आगे बढ़ा जाएँ।
कोरोना संकट काल की मार सबसे ज़्यादा गरीब और मध्य वर्ग पर पड़ी है। करोड़ों लोगों के सामने आज भी रोजी रोटी का संकट बना हुआ है। छोटे और मझोले उद्योग संकट से उबर नहीं पाए हैं। यही क्षेत्र है जो उत्पादन और रोज़गार में बड़ी भूमिका निभाता है। इसलिए गरीब, मध्य वर्ग और छोटे उद्योगों को बजट से ज़्यादा उम्मीदें थीं। हालाँकि सरकार ने उद्योगों को राहत देने के लिए समय समय पर पैकेज भी दिए, लेकिन अपेक्षित परिणाम लेकिन अपेक्षित परिणाम नहीं दिखने से निराशा पैदा होना स्वाभाविक है। इसलिए यह सवाल उठ रहे हैं कि प्रस्तावित बजट में ऐसे कौन से उपाय हैं जिनसे आम आदमी के तात्कालिक संकट दूर किए जा सकें। अगर हम दूरगामी परिणामों के इंतज़ार में बैठे रहे तो गरीब और मध्य वर्ग संकट के और गहरे दलदल में चला जाएगा। ऐसे में बजट में बड़े और टिकाऊ लक्ष्यों के साथ तात्कालिक समस्याओं पर भी सरकार और विपक्ष मिलकर चर्चा करें कि और उचित रास्ते निकालें तो बड़े खतरों को टाला जा सकता है। स्टॉप।